तो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है हमारे YouTube channel coin old is gold में। और दोस्तों आज की इस वीडियो में आपसे बात करने वाला हूं पाँच रुपये के 2014 के निकल ब्रास के सिक्के के बारे में, जो कि है BHEL, जिसको भेल वाले पाँच रुपये भी आप काफ़ी बार बोलते हैं। भेल के पाँच रुपये निकल ब्रास, भारत के हैवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड के पाँच रुपये के निकल ब्रास के इस सिक्के के बारे में जान लेते हैं। कौन सी मिंट का सिक्का आपको कलेक्ट करना चाहिए और कौन-कौन सी मिंट में इस पाँच रुपये के सिक्के की ढलाई की गई थी। कॉइन के ओवर साइड आप देखेंगे यहाँ पर अशोक स्तंभ का चित्र देखने को मिलता है सत्यमेव जयते के साथ, और उसके नीचे रुपी फाइव, और यहाँ पे भारत और यहाँ पर इंडिया लिखा है अशोक स्तंभ के दोनों तरफ। कॉइन की रिवर साइड जहाँ पर ये पूरा थीम बनाई गई है, ऊपर पढ़ सकते हैं आप क्या लिखा है, अभियांत्रिकी उत्कृष्टता के 50 वर्ष यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर लिखा है BHEL 50 years 1964 से 2014। नीचे इंग्लिश में लिखा है 50 years of engineering excellence. Golden jubilee 50 years BHEL के उपलक्ष्य में भारत की अलग-अलग मिंटों से जारी किए गए थे ये सिक्के। अब हम ये जानते हैं ये पाँच रुपये के निकल ब्रास BHEL के सिक्के कौन-कौन सी मिंट से ढाले गए थे। तो मैं आपको बता दूं, भारत की चार अलग-अलग मिंट से ढलाई की गई है इन सिक्कों की, कलकत्ता, बॉम्बे, हैदराबाद और नोएडा मिंट की तरफ से। लेकिन मैं आपको बता दूं, दो मिंट यानी नोएडा और बॉम्बे को छोड़ के बाकी की जो मिंट है, हैदराबाद और कलकत्ता मिंट के BHEL वाले सिक्के कॉमन की कैटेगरी में आते हैं। लेकिन हम प्राइस की बात करें तो दो मिंट के सिक्के कॉमन की कैटेगरी में आते हैं। इनके प्राइस जैम यूएनसी कंडीशन में पच्चीस रुपये से तीस रुपये के बीच में मिल सकते हैं कलकत्ता और हैदराबाद मिंट के सिक्कों की। लेकिन हम बात करें नोएडा मिंट और बॉम्बे मिंट के सिक्कों की, तो BHEL निकल ब्रास पाँच रुपये का सिक्का स्केयर की कैटेगरी में आते हैं और, और ये सिक्के फ्यूचर के लिए भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। हो सकता है फ्यूचर में इन सिक्कों की कीमत में काफ़ी ज़्यादा तेज़ी देखने को मिले, क्योंकि बॉम्बे और नोएडा मिंट से इनकी मिंटेज लो है। ईयर के नीचे देखेंगे आप, यहाँ पर Noida mint mark dot mint mark है देखने को मिलता है। डॉट मिंट मार्क मतलब Noida mint mark. Noida mint का ये सिक्का स्केयर की कैटेगरी में आता है। अभी ये कलेक्टेबल सिक्का है। आज की डेट में नोएडा मिंट के एक सिंगल कॉइन की कीमत चल रही है पचास रुपये से अस्सी रुपये के बीच में। और वहीं बॉम्बे मिंट के सिक्के की बात करें तो ईयर के नीचे बॉम्बे मिंट मार्क देखने को मिलता है, डायमंड मिंट मार्क यानी बॉम्बे मिंट मार्क। अभी ये सिक्का स्केयर की कैटेगरी में है, हो सकता है ये सिक्का रेयर की कैटेगरी में आ जाए।
क्योंकि इसकी मिंटेज काफ़ी ज़्यादा लो है। जबकि किसी मिंट से किसी सिक्के की मिंटेज लो होती है तो उसका प्रमुख कारण बन जाता है उस सिक्के का रेयर होने का। तो BHEL वाले निकल ब्रास के पाँच रुपये का ये सिक्का आपने अभी तक कलेक्ट नहीं किया है तो अपनी कलेक्शन में ऐड कर लीजिए। और यूएनसी कंडीशन में इस सिक्के की प्राइस की बात करें तो आज के समय में इसकी कीमत चल रही है करीब करीब सौ रुपये तक। एक सिक्का बॉम्बे मिंट का आपको दिला सकता है सौ रुपये तक।
दोस्तों वीडियो अच्छी लगी लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं आपके लिए रोज़ ऐसी नॉलेजेबल और इंटरेस्टिंग वीडियो लाता रहता हूं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।